नमस्ते मेरा नाम डॉक्टर निशान्त यागनिक है मैं सीने कंसल्टेंट हूँ नियूरो सरजरी में मनिपल हॉस्पिटल गुरगाओं में और आज मैं आपको समझाऊंगा की स्ट्रेस क्या होता है और स्ट्रेस से हमारे ब्रेन और हमारे स्पाइन पे क्या एफेक्ट परता ह हम regularly बात करते हैं कि मैं बहुत स्ट्रेस में हूँ या ये बंदा बहुत स्ट्रेस में है पर स्ट्रेस होता क्या है स्ट्रेस दो करणों से होता है पहला करण ये होता है कि हमें बहुत सारी चीजें एक साथ जब हैंडल करनी पड़ें तो स्ट्रेस होता है नमबर टू रीजन होता था जब किसी जानवर से हमें बचना है या किसी शिकार को पकड़ना है और इसमें हमें हमारे कुछ हॉर्मोन्स होते थे जो हाई हो जाते थे उस टाइम पिरियड के लिए अभी क्या हो रहा है हमें मीटिंग से टाइम पे अटेंड करनी है बच्चों को टाइम पे स्कूल में छोड़ना है वापस घर पे आना है बिल्स पे करने है तो ये हॉर्मोन्स जो कभी-कभी हमारे बॉड़ी में हाई होने चाहिए हैं ये 24 घंटे हाई ही रहते हैं और इसके वज़े से हमारी बोड़ी especially हमारे ब्रेन और स्पाइन पे एफेक्ट पड़ता है ब्रीन पे सबसे important effect इसका ये है कि इसमें होता है headache सिर में दर्द के कारणों में से stress सबसे important कारण हो गया आजकर और मेरा हमेशा एक focus रहता है कि जो भी patient मेरे पास आए headache के साथ उसमें बशरते की सिर्फ दवाईयां चला के patient को ठीक करने में मैं चाता हूँ कि उनका stress level करके, उनको wellness देके हम दवाईयां धीरे-धीरे करके काम करें और एक long term, एक लंबे समय तक हम ilाज पैदा करें लेकिन headaches की problem क्या है, कि हमें लगता बहुत बार है कि यह stress से headache हो रहा है, कभी-कभी headaches होते हैं कुछ dangerous कारणों के वज़े से, brain में tumors के वज़े से, bleed के वज़े से या दूसरे कुछ dangerous कारण होते हैं, stress समझ के headache को simple समझना एक बहुत बड़ी गलती है patients मेरे पास कभी-कभी आते हैं, सोचके कि stress में headache था लेकिन कभी-कभी बहुत लेट हो जाता है तो किसी भी headache को ignore मत कीजेगा stress headache को specially कभी ignore मत कीजेगा क्योंकि अगर इससे छुटकारा नहीं पाया तो बाद में जाके brain में degenerative diseases उमर के साथ आने वाली बिमारियों बिमारियां बहुत जल्दी आनी शुरू हो जाती है spine पे सबसे जादा effect पढ़ता है stress का खासकर shoulders के बीच में जो neck का spine होता है उसको बोलते है cervical और नीचे जो peak lower back का spine होता है उसमें बोलते हैं हम lumbar disc में धीरे धीरे करके हमारी body अलग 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 जगे पर stress लेती है कुछ लोगों को लगता है कि दिन के end में मुझे गरदन में दर्द हो रहा है कुछ लोगों को लगता है सिर में pressure पैदा हो जाता है जिसके वज़े से सुनपन, चलने में दिक्कत, lack of confidence और urinary problems आ सकती हैं. इसलिए stress को कभी ignore मत करना. इसके पहले कि शरीर के साथ बहुत लेट हो जाए, इसके लिए एक opinion लेना, कोशिश करना कि हम दवाई से और wellness से ऐसी situations पैदा करें कि जिसमें आप लंबे समय तक stress भी जहे लें और healthy भी हो जाएं. Thank you.